आज की वीडियो में मैं आपसे कुछ चंद ज़रूरी बातें आपसे करना चाहता था, काफ़ी ज़रूरी बातें हैं वो। और एक वक्त था मैं भी ये चीज़ करता था, बहुत पहले की बात है, फिर मुझे चीज़ों का पता चला तो मैंने इसको छोड़ा। मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना हुआ है, उन्होंने बोला हुआ है कि जब इकामत हो जाए, नमाज की इकामत हो जाए, तो उसके लिए दौड़ कर।
अस्सलाम वालेकुम guys, Aaquib Nadeem, you watching me on channel An Khan. I am back again with a brand new vlog. मुझे आप लोगों से चंद बातें करनी थी और वो चंद बातें करने के लिए मुझे एक अच्छी सी लोकेशन पर जाना पड़ेगा जहाँ पे ना शोरगुल हो, ना डिस्टर्बेंस हो, ना कोई आए ना कोई जाए। ये दरवाज़ा जो है ना हर कुछ कुछ देर में खुलता रहता है, बंद होता रहता है, so it will cause a lot of disturbance. Room के बाहर निकलिए देवी और सज्जनों, आप देख सकते हैं बाहर ही खतरनाक वाला अंधेरा है।
चाबी चाबी हमें ये एक जगह मिली है ढंग की, एक वाइब आती है ना कि यहाँ पे I can shoot my video, इधर वो वाइब नहीं आ रही। तो अभी मुझे वापस हॉस्टल जाना पड़ेगा, साकिब के रूम पे जाकर शूट कर लूंगा। वहाँ मैंने फोन करके उससे पता किया, उसका रूम अभी खाली है। तुम क्या कर रहे हो? रोशनी की कमी नहीं मेरे पास, रोशनी उजाला सब है अपन के पास जिंदगी में।
Hello hello, mic check 1 2 3. Excuse me, please don't make any kind of noise. I am talking to you. All my friends are toxic. ना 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 ना।
मुझे पता नहीं क्यों अंदर आने के बाद बहुत गर्मी जैसा महसूस हो रहा है। फ्रीडम। थोड़ा धीरे बात करेंगे प्लीज।
आज
की वीडियो में मैं आपसे कुछ चंद ज़रूरी बातें आपसे करना चाहता था, काफ़ी ज़रूरी बातें हैं। ट्यूशन पढ़ा के आ रहा था, जैसे ही असर का time, I always forget things at what time I was there in the mosque. खैर मैं ट्यूशन पढ़ा के आया, मगरिब का वक्त हो चुका था, नमाज़ पढ़ने के लिए मैं जा रहा था। तो उस वक्त मैंने देखा कुछ लोग भाग के दौड़ के, मतलब इमाम was about to go in रुकू, तो वो रुकू की पोजीशन में जाने वाले थे कि लोग भाग के दनाक से ऐसे दौड़ रहे थे कि हम लोग जाके उस पोजीशन में हम भी पहुंच जाए तो हमारी एक रकात काउंट हो जाएगी। और ये मैं पहली बार नहीं देख रहा हूँ, बहुत बार देख चुका हूँ। एक वक्त था मैं भी ये चीज़ करता था, बहुत पहले की बात है, फिर मुझे चीज़ों का पता चला तो मैंने इसको छोड़ा। I know they are not aware of prohibition of such kind of act. आपके सामने आज चंद Ahadith बयां करूंगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली Hadith जो मुझे आपसे शेयर करनी थी वो अबू दाऊद की है, Hadith नंबर 572, और ये सही Hadith है। इसमें अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु जो है इसको रिवायत करते हैं, उन्होंने बोला कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना हुआ, जब इकामत हो जाए तो उसके लिए दौड़ कर मत आओ, चलते हुए आओ। ट्रैंक्विलिटी का वर्ड यूज हुआ इंग्लिश में वहाँ पे, सकीनत के साथ आओ, मतलब आराम से आओ। जितना तुमको नमाज का मिल जाए उतनी नमाज पढ़ो और जितना छूट जाए उसको बाद में खुद से कंप्लीट करो। दौड़ के आपको मैराथन में फर्स्ट नहीं लाना है, जितनी आपको नमाज मिले उतनी जाके कवर कर लो, उसके लिए दौड़ो मत, वो चीज़ सही नहीं है, एक मस्जिद के डेकोरम के खिलाफ वो चीज़ है। इसको सूद देंगे अच्छे से। अब मैं ज़्यादा डिटेल में आपको नहीं बताऊंगा, अभी मैं मोटा मोटा मैं बता देता हूँ कि ये चीज़ ऐसी Hadith है, इसके लिए मनाही है, that's it. दूसरी Hadith है सही बुखारी में, Hadith नंबर 756। इसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला हुआ है कि कोई भी नमाज जो है सूरह फातिहा के बिना कंप्लीट ही नहीं है। सूरह फातिहा रिसाइट किए ही नहीं, आप जाके सिर्फ रुकू में डायरेक्ट पहुंच गए तो कंप्लीट ही नहीं हुई, आपकी नमाज इनवैलिड है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो वर्ड यूज किया वो है इनवैलिड, आपकी नमाज जो इनवैलिड है। इसमें दो मसले होते हैं, कुछ लोग बोलते हैं ठीक है सूरह फातिहा हमको अपने मुंह से बोलने की जरूरत नहीं है, इमाम रिसाइट कर लिया उतना काफी है। बट उसमें भी एक चीज़ है कि उसको सुनना भी आपके लिए ज़रूरी है। इमाम तो रिसाइट कर लिया बट उस वक्त आप मौजूद थे, उसको सुने नहीं सुने ना, आप खुद मत रिसाइट करो बट आपने सुना भी तो नहीं, तो टेक्निकली फिर भी आपका इनवैलिड ही है। उससे बेहतर है आराम से जाओ, वो दूसरी रकत छूट जाए, एक ही रकत मिले एक रकत पढ़ो, बाकी दो रकत, फॉर एग्जाम्पल अगर मगरिब की नमाज है दो रकत जो बची हुई उसको खुद से पढ़ो, वो ज़्यादा बेहतर है। एटलीस्ट आपका एम्बिग्यूटी तो नहीं रहेगा कि आपका नमाज हुआ या नहीं हुआ। ऐसे ही एक और Hadith है सही मुस्लिम में भी है 874 नंबर, जामिया तिरमिज़ी में भी एक Hadith है 2953 में। नेक्स्ट Hadith मुझे बात करनी थी फ्राइडे के ऊपर। फ्राइडे के दिन जब इमाम खुतबा स्टार्ट कर देते हैं तब बहुत सारे लोग मस्जिद में पहुंचते हैं, उसके बाद वो लोग डायरेक्ट बैठ जाते हैं। हालांकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में भी ऐसा हुआ था, एक सहाबी थे वो जो है मस्जिद में पहुंचे खुतबे के दौरान और वो जाके जो है बैठ गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला उनसे कि क्या तुमने दो रकात तहियतुल मस्जिद पढ़ी है? तो उन्होंने बोला नहीं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने नहीं पढ़ी है। तो उन्होंने बोला उठो और जाके पढ़ो। भले इमाम उस वक्त खुतबा दे रहा है बट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें इस वक्त के लिए परमिशन दी हुई कि अगर तुमने तहियतुल मस्जिद नहीं पढ़ी और खुतबे के बीच में पहुंचे हो तो जाके पढ़ो, उसके बाद बैठो। ये बुखारी की Hadith है 444 नंबर। सही मुस्लिम में भी ऐसी Hadith है 2020। फिर मैं फजर में जब नमाज में जाता हूँ तो बहुत सारे लोगों को देखता हूँ कि वहाँ पे इमाम साहब जो है फजर की नमाज शुरू कर दिए हैं, फ़र्ज़ नमाज पढ़ा रहे हैं, इधर कुछ लोग अपने से सुन्नतें पढ़ते रहते हैं। वो उसके लिए भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्त मना किया हुआ है। उसके लिए अबू दाऊद में Hadith मिल जाएगी 1266 नंबर की Hadith है, जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुआ है कि एक बार जब इकामत बोल दी जाती है तो उसके बाद कोई नमाज होती नहीं है। इकामत शुरू हो गई अगर फ़र्ज़ नमाज के लिए तो उसके बाद कोई और नमाज जो है वो इनवैलिड है, एक्सेप्ट the obligatory prayer, मतलब जो फ़र्ज़ नमाज है वो जो इमाम पढ़ा रहा उसके अलावा जितनी भी नमाज उस मस्जिद में पढ़ी जा रही है वो सब इनवैलिड है। तो आप बैठ के सुन्नत अदा करते रह जाओगे उधर, अगर वो फ़र्ज़ पढ़ाना शुरू कर दिए तो आपकी इनवैलिड हो जाएगी नमाज। सही मुस्लिम के 1644 नंबर में भी सेम यही Hadith है। इसका जो है एडिशन इसका जो है सुनन इब्न माजा में मिलता है 1154 नंबर Hadith में, जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है एक सहाबी को देखते हैं कि वो दो रकात नमाज पढ़ रहे थे फज्र की नमाज के बाद, फज्र की जो फ़र्ज़ नमाज होती थी उसके बाद वो दो रकत नमाज पढ़ रहे थे अलग से। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे बोला जो सुबह की नमाज हो क्या दो दूनी चार हो गई है, मतलब दो रकत और पढ़नी है इसके बाद? तो सहाबी ने बोला या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा नहीं है, सुन्नत जो प्रेयर होता है फ़र्ज़ के पहले वाला वो मेरा छूट गया था तो उसको मैं अभी पढ़ रहा हूँ, फ़र्ज़ नमाज खत्म होने के बाद मैं अब पढ़ रहा हूँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त चुप हो गए, मतलब कि उन्होंने मना नहीं किया और उनका चुप हो जाना किसी चीज़ पर उसके लिए मतलब वो परमिशन देने जैसा है कि हाँ उसको कर सकते। सुनन इब्न माजा 1154 Hadith नंबर। पिछले वाले जुमे की बात है, मेरा फ्रेंड बैठा हुआ था मेरे साथ में और उधर खुतबा दे रहे थे इमाम साहब और इधर ये पीछे से मुझसे पूछा, वहाँ स्टैक्स लगे रहते हैं, मुझसे पूछा ये क्यों लगा हुआ है। अब मैंने वो Hadith पढ़ी हुई थी, उसकी वजह से मैं उससे कुछ बोल नहीं सकता था, तो मैंने इशारे में बोल दिया, मतलब अल्लाह वाला मुझे नहीं पता क्यों है। वो Hadith ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला हुआ है, सुनन नसाई की Hadith है 1578 नंबर में, जुमे वाले दिन जब इमाम खुतबा दे रहा है और तुम अपने साथी के साथ हो, अपने दोस्त के साथ हो, और उस बीच वो तुमसे कुछ बोल रहा है और उस बीच अगर तुम उससे बोलते हो कि चुप होकर सुनो चुपचाप, तो ये जो है तुमने फालतू बात में अपने आप को इंगेज कर लिया और वो गुनाह वाला काम है, तो तुमने अपने आप को एक गुनाह में इंगेज कर लिया। इतना सख्त ये मना। तो खुतबे के दौरान बात करना या फिर अगर कोई बात कर रहा है उसको टोकना, दोनों गुनाह है। बाकी सब बढ़िया, यही शेयर करने के लिए मैं निकला था। ये उन दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा जिनको आप देखते हो कि ये गलती करते हैं, ये कॉमन गलतियां बहुत सारे लोग करते हैं, मैं भी करता था एक वक्त पे, बट जब मैंने पढ़ा तो उसके बाद इसको धीरे धीरे चेंज किया। आप इंशाल्लाह धीरे धीरे चेंज करोगे। मिलते हैं नए व्लॉग में, then take care, अस्सलाम वालेकुम।
ये लोग तो ब्रेड पकौड़ा अकेले अकेले खा रहे हैं।
हाँ से देखिए दरिंदों को, मुझे बिना बताए बेगैरत लोग ब्रेड पकौड़ा खा रहे हैं।
शर्म तो आई नहीं होगी, मेरे बिना ब्रेड पकौड़ा खा लिया। तुम कैसे बैठे हो भाई नवाजुद्दीन सिद्दीकी? अरे ब्रेड पकौड़ा नहीं है भाई, पीनट बटर खाया जा रहा है। All my friends are toxic. Guys मेरा दोस्त अच्छा है, इसने मुझे दे दिया आखिर में, हालांकि सबसे नीचे वाला ब्रेड दिया जो ख़राब होता है, मगर दे दिया।